रंदीव जी एक छोटी उमर में भक्ती की ओर जो है कैसे आप अगरसर हुए? उस आयू की अंदर व्यक्ति अलग-अलग प्रकार सी सोचता है, तो जो ये विचार उत्पन हुआ, कि हमें प्रमात्मा की प्राप्ति करने चाहिए, कि कैसे प्राप्त हो, हम इस खोज में लग गए, कि प्रमात्मा है भी या नहीं है, पहले हम प्रमात्मा को नहीं मानते थे, खोज करने लगे, क्योंकि हम खोज के भिना किसी को मानते हैं मुझे, तो हमने खोज सरू की, कि प्रमातमा नाम का कोई तत्तव है, या करोड़ों अरवों लोग वैसे ही उसके पीछे भाग रहे हैं, हम खोज करते रहे, खोज करते रहे, रास्ता मिलता रहा, तो जो मन के द्यान रहा, शाधना रहिए। और ध्यान के दवारा बैट करके उसका सुमरण नाम का, क्योंकि ध्यान के अलावा और इस यासान रास्ता मुझे कोई महसूस नहीं हुआ. जैसा कि आपने गोबिंद जी की पूजा की, साथना की, गोबिंद जी को ही आपने क्यों चुना? नो अवतार हो चुके हैं, अवतार तो अवतार ही हुए है, मात्मा गुद्र आपने हुए हैं, तो आठ आपने जितने भी हुए हैं, सबसे श्रेष्ट जो अवतार का, जो हमारे महापुरु थे, जो उनका सिस्टम था, जो तेज था, जो त्याग था, जो सकती थी, जो परभाव था, जो ग्यान था, जो उन्होंने गीता का उपदेश दिया, सब कुछ अलग तरह से था, और उनके जो विचार थे, उनसे बहुत परभावित हुए, हमने गीता को पड़ा, होज करके देखा, तो फिर हम उसी दिशा की और आगे बढ़ते से लेएं, मानख जीवन का उदेश जी का है आपके अनुसार? मेरे नुसार मानख जीवन का उदेश है, परमात्मा की प्राप्ति, संसार में रहते हुए भी, सन्यास कोई ऐसी वस्तु नहीं कि गए और परमात्मा की प्राप्ति होगी, संसार में रहते हुए भी, और संसार से बाहर भी, यहां कितने वर्स रहोंगे, पचास वर्स, सो वर्स, दो सो वर्स, एक नेक दिन तो जाना ही पड़ेगा, तो हमें सबसे पहले वहां जाने के लिए जो तयारी करनी है, उस के लिए यह मानव जीवन उत्पन हुआ है, तो यही मानव जीवन का लक्स है, यहां पर तमाम लोग आते हैं, तमाम सारी उनकी परेशानियां होती हैं, दिक्कते होती हैं, तो किस तरीके से आप उन निकालते हैं ओने दो परकार पोजिटी वड़ती हैं नमसुरमकौार वावित है संवाज भी परीवıट होने लगते हैं परिवार भी परवावित होने लगते हैं उसी एनरजी को अगर हम कनवर्ट कर दें बदल दें और वो पोजिटिव में बदली जाएगा तो फिर जिस परकार से देवता और असुर आपने सुने होंगे राक्सस तो राक्ससों को अगर अटा दिया जाए तो देवता ही रुच जाएगा सार जिस परकार आज हमारा समाज मानसाहर की और जादा जा रहा है तो इसके उपर आपका कहियान है देखो हमारा जो मानव का सरीर है ये मासाहर के लिए उप्यूपत नहीं है ये तो साइस ने भी प्रू कर दिया है वेगयनिकों ने भी कर दिया है और जो उन्हारे रिसीमूनी है उन्होंने भी यही लिखा हुआ है क्योंकि आप इतना जब जीव को काटते हैं आपने देखा होगा मैंने बड़ा नज्दिक से जा करके देखा है क्योंकि मैं खोज करता हूं रिसर्च कि जिन्दा जिवों को उठा करके ऐसे अगनी के अंदर डाल दिया जाता है जला दिया जाता है ऐसे सूरों को जिन्दा चारों तरफ अगनी जला करके ऐसे चीरा जाता है तो कितना दर्द म किसा ही मन हो जाएगा, हमारी परवर्तियां बदलने लगेंगी, आप उनके स्रीर देखना, मन देखना, विचार देखना, उनकी राक्ससी परवर्ति हो जाएगी, और वो परमात्मा से हटके, समात से हटके, और करूर परवर्ति के लोग हो जाएगे, इस कारण से मासा हार से क कोशिष करनी चाहिए कि इसे दूर रहा जाए। मात्मा भूद्य ने भी कहा था कि मरे हुए जानौर का मास खा लेना चाहिए। लेकिन उसी के अंदर इतने रास्तें निकाल दिए गए हम नेपाल के अंदर गए और फिर बख़ोल दिया जाटा कि विए मरे हुए जानुवर का इस शरीर के उपर भी और आजातम के उपर भी मन पर भी अच्छा प्रवाव नहीं पढ़ता पूरे देश से जो जनता आपको देख रही है, उनको क्या कहना चाहेंगे, क्या संदेश आप देना चाहेंगे गोविन धाम की तरफ से? ये समाज एक परिवार की तरह सी है, और समाज से जब हम साथ मिल करके चलेंगे, एक दूसरे की मदद करेंगे, एक दूसरे के जो कष्ट हैं उनमें सहाइक बनेंगे, सबसे पहले परिवार, फिर समाज, फिर परकती, फिर परमात्मा, ये एक दूसरे के साथ सब जुड़े जब हम एक-एक के साथ खड़े होंगे, एक-एक के साथ हमारा positive energy फैलती जाएगी और उनके संदेश, मतलब परमात्मा की तरफ बढ़ेंगे, ध्यान का सुम्रण करेंगे, उसकी बजन करेंगे, कोशिश करेंगे समझने की, यह नहीं कि किसी को भी बोला और मान लिया, किसी न नहीं हो जाती, चाहे मैं हूँ, और हो, गुरु हूँ, संसारी लोग हूँ, तांतरी किसी की भी मत सुनो, मत मानो, जब अपना नुभा हो जाएगा, जब आपका अपना कुछ होगा, आपको अपनी प्राप्ती होगी, तभी आप समझ पाएंगे, उस तत्तों को जान पाए आते हैं, और उनका दावा है कि बड़ी से बड़ी बिमारियां जो है उनकी यहां पर आपके गोविन धाम में आने से ठीक हुई है, तो हम यह जानना चाहते हैं कि वो कौन सी पद्धिती है, जिसके द्वारा गोविन धाम में इलाज किया जाता है, यह हमारी कोई अलग की है, कि एक यह देखिए जो आपको टैविलेट दी जाती है, जो आपको गल्कोस लगा जाता है, जो आपको दवाया दी जाती है, कैंसर के अंदर कीमो दी जाती है, फून के अंदर चड़ाई जाती है, तो यह जो पद्धियां है, यह सारान पद्धियां है, एक वो पद् वेदों के दवारा, मंत्रों के दवारा, यद्गों के दवारा, सुरन के दवारा, योग के दवारा, वो ताकत जब अर्जित की जाती है, उसका परभाव करके लोगों को यह कोई बड़ी चीजे नहीं होती है, आप बात करिए लोगों के साथ आपको पता कर जाएगा. सर अगर हम सनातन धर्म की बात करें तो जिन मूर्तियों को हम मंदिरों में रखकर पूछते हैं पूरे पूरे टाइम उनके खंडेत होने के बाद जब लोग उनको पेडों की नीचे रोड साइड फेक देते हैं इसके बारे में आप क्या कहना चाहिए देखो लोग आजकर यह बहुत जाना मामला चाया हुआ थाके बढ़ा, पेडों के नीचे रखाए, वहां रखाए, जल्द के अंदर पर भाई कर दिया की जल्द के अंदर किया कहीं न कहीं ओद लोगों की परेशान क तेरो कि अंध्य हमारा अगर इसी परकार से मन के अंदर विचार पैदा होते हैं, देखते हैं कि कहीं कहीं मूरतिया पड़ी हुई है, हमें बड़ा आधात लगता है, दुक होता है, मन परेशान होता है, कुछ लोगों के जो भाव है वो भी ये सोचते हैं कि कल तक तो मैं इसके सामने मस्तक जुका रहा था, आज ये तूटा हुआ पड़ा है, इसका हमें पर्मनेंट समाधान करना चाहिए, कि किस परकार से समाधान हो, या तो इन मूर्तियों को इस परकार से तयार किया जाए, कि पत्थर की जो पुरानी मूर्तियां है, पुरातन मूर्तियां है, उनको इस परकार से हमें या तो पूरी तरह से खंडित कर देना चाहिए, कि उनका रेत ही बना दिया जाए, उनको तब परवावित किया जाए, नहीं तो इस परकार का जो ये सिस्टम है, इसे हिंदु धरम तो सनातन धर्म हमारे जो दे होता है उनका बहुत अपमान होता है। हमें इस चीज का बहुत ही ध्यान रखना चाहिए कि कोई तामतरी काज बता देता है यह मूर्ति उठा करके वहां डालाओ मेरे वाली मूर्ति रख दो यह बदलता रहता है हमें हर चीज का द्यान रखते हुए हमें सनातन धर्म की जो बदिशा है जो नियम है जो पुरातन सस्करती है उसको उपर उठाने का प्रयास करना चाहिए सर आज जो यूगा पीडि है वह कहीं नहीं सनातन धर्म से जो हमारे देवि देवता है उनकी पूझा करने से एक दूसरे और जा रहे हैं उनकी पूझा नहीं करते आज की लेट में तो उनको क्या संदेश देना चाहेंगे आप उनों युवाप वीडियों को किसी न किसी तरह से चाहे आस्तिक हों नास्तिक हों उस प्रमात्मा के साथ जुड़े हुए है चाहे प्रकरती के साथ जुड़े हुए हैं चाहे प्रेम के साथ जुड़े हुए हैं चाहे जीव के साथ जुड़े हुए हैं चाहे अपने लोगों के साथ जुड़े हुए हैं व परते एक वस्तू की पूजा की जाती है, सिर की, पैर की, हाथ की, कामाख्या के अंदर जा करके देखिए, ऐसा कोई यंग नहीं जिसकी पूजा ना की जाती हो, बस वो आत्मा को भी मानते हैं, वो लोग बस भूले हुए लोग हैं, वो बस उन्हें ये पता नहीं कि किसकी पूजा करनी चाहिए कैसे साथ ना करनी चाहिए देवी देवता मानने चाहिए लेकिन पूजा किये योगे कि उन परमात्मा ही है परमात्मा के अलावा इस संसार में कोई पूजय नहीं है तो वो लोग दीरे दीरे देवताव जिब उनको समझाया जाएगा कि परमतत्तव क्य आवस्तु है देवता क्या है देवी क्या है क्या है पूरन परामातमा कोन है और जिव को समेघ को समझा जाता है तो झाहिन ऊस्थिक वियाइस्टिक न जाते हैं वर हमारी युवा पेड़ी लगाऊ सर आज की रीट में अगर देखा जाए तो जो युवब पेड़ी है मंदिरों में जब दूट चढ़ाते हैं धई शड़ाते हैं। तो वह बोलती है कि ये किसी गरीब को क्यूना दे दिया जाए यहां पे बहाने से अच्छा है किसी गरीब को दे दिया जाए। जिस परकार से विश्रमों के उपर तुलसी चड़ाए जाती है, शिव के उपर तुलसी नहीं चड़ाए जाती है, शिव के उपर जो तत्तव चड़ाए जाते हैं वो विश्रमों के उपर नहीं चड़ाए जाते हैं, वो और किसी के उपर नहीं चड़ाए जाते हैं, ये की शांती के पाथ कर दिये जाते हैं यह वो अक्षनिक तत्तव है यह वो अक्षनिक एनरजी करने की एक विदी है जिससे हमारे अंदर जो नेगेटिव उर्जा है नकारात्मक उर्जा पर तेक देवता के उपर आप देखो अलग-अलग वस्तुए चड़ाई जाती है सब के अपने स्नातन्द्रम के लोग यही सोच रहें क्यों चटाया जाता कारण क्या है भोज नहीं करते बस कोई बोहता ऊसको दॉदा करता है जवाब है नहीं क्योंकि उन्नेग परमातमा की प्रापती नहीं कि जब प्रमात्मा की प्राप्ति हो जाएगी तो सब कुछ आपके सामने होगा तो उस energy को मजबूत करने के लिए positivity की तरह बढ़ाने के लिए कुछ पल के लिए जीवन पर वावित करने के लिए देवताओं के उपर वो चड़ाया जाता है तो वो चड़ाया जाता है यह नहीं कि बस गरीबों में पाट दिया जाए वहां ने चड़ाया जाए उस energy अगर मजबूत होगी मन मजबूत होगा ताकत मिलेगी आप लोगों को तो आप उसे गरीबों को भी पाट दीजिए जितना मर्जी पाट दीजिए कोन और उकरात लोगों को कोई भी नहीं सार सनातन धंत के अनुसार हमारे जो वायू मेंडल है उसके अंदर दो तरह की energy है सकरात्मक और नकरात्मक तो जिस तरीके से नकरात्मक जो उड़जा है उससे बचने के कुछ उपाई है कि आपको बता दो आपकी जानकारे केट यह तीन परकार के energy होती है एक positive एक negative और एक वह energy जो ना negative ना positive वो कभी ना प्रभावित होती है ना किसी को प्रभावित करती है वह पूरन प्रमात्म है वह इन सब का रचना करने वाला है वह अलग है अगर हम जो यह positive energy है इसको सभा इसको समालने के लिए द्यवान, नाम सुम्रण, कुंडलेनी जागर्न योगा बिन बिन प्रकार के तरीके हैं जिन से हम इसको जागरत रख सकते हैं और जब ये जागरे तो हो जाएगी तो नेगिटिव एनरजी अपने आप भी दूर जाएगी जिस परकार से आपको ये बलफ जला दिया जाए लाई टोन कर दी जाए अपने आप यह अधेरा बाग जाता है। उसी परकार से ये नकार अत्म कूर जाए जहां प्रमातमा की मेर होगी नाम सुम्रण होगा परवाव होगा सक्तियों का परवाव होगा उस परम्तत्तव को याद किया जाएगा और द्यान के अंदर सुम्रण किया जाएगा यह नजदीक भी नहीं आएंगे अपने आप ही बाग जाएंगे यह चीजिदें